गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसा हो आप सब? अच्छे हो, वेरी गूड तो बच्चों चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं इसके पिछली वीडियो में हमने जाना था तीन अक्षर के सब्दों के बारे में क्या जाना कि तीन अक्षर के सब्दों को लिखते कैसे हैं और पढ़ते कैसे हैं आज पढ़ेंगे हम चार अक्षर के सब्दों के बारे में क्या पढ़ेंगे चार अक्षर के सब्दों के बारे में यहाँ पर मैंने कितना अक्षर लिखा, देखिए, one, two, three, four, कितने अक्षर हैं, यह four अक्षर हैं, इसलिए यह चार अक्षर वाले सब्द हैं, अब इसको पढ़ते कैसे हैं, यह देखिए, ब, बोलिये मेरे साथ, ब, र, ग, द, तो क्या पढ़ेंगे, बरगद, बोलिये, बरगद, very good, अब यहाँ देजी आपनों, यहाँ पर लिखा हुआ है, ब, क्या लिखा हुआ है, ब, र, द, न, तो क्या पढ़ेंगे, ब, र, त, न, बरतन, स, र, क, श, सरकस, अब ध्यान दो यहाँ पर, स, र, ब, त, शर्बत, ठीक है, यहाँ देखो, अ, ज, ग, र, अजगर, यहाँ देखो, प, न, घ, ट, पनघट, ठीक है, अब यहाँ पर रहाँ दीजिए, लिखा है, इन्हें पढ़िए, क्या करना है, इनको पढ़ना है हमको, इसके लिए पढ़ते हैं, तो चलिए बोलिए मेरे साथ, श, र, प, ट, तो क्या पढ़ेंगे, सारपट, बोलो, सारपट, यह, ज, ट, प, ट, चटपट, त, ल, छ, ट, त, तल, छट, ज, ट, ज, ट, ज, प, ट, ज, प, प, ट, च, म, च, म, चम, चम, यहाँ देखो, श, ब, न, म, क्या पढ़ेंगे इसको, श, ब, न, म, स, र, ग, म, सरगम, यहाँ देखो, मा, बोलो, मा, र, हा, मा, मरहम, ब, बोलो, ब, च, प, न, बचपन, उ, बोलो, उ, ब, ट, न, उबटन, प, ल, ट, न, पलटन, उ, ल, ज, ज, न, उल्जन, यहाँ देखो, द, म, क, ल, ल, द, म, क, ल, म, ख, म, ल, म, ख, मल, अब बाकी का आप पढ़ना, ओके, ठीक है, यहाँ देखो, अब इनसे जोड़ी कुछ क्वेशन्स करते हैं, ठीक है? आओ करे और सीखे, क्या लिखा है? आओ करे और सीखे, देखे, चित्रों को पहचान कर, क्या करना है? इन चित्रों को पहचान कर, इनके नाम लिखिए, क्या करना है? यह चित्र हमने देखा, और यहाँ पे इसका नाम लिखेंगे, ठीक है? तो बच्चों, बताओ यह चित् यह सित्र है बस का किसका सित्र है बस का अब क्या करेंगे अब बस लिखेंगे तो बस लिखने के लिए सबसे पहला अक्षर कौन सा होगा अब बोलिए बह पहला अक्षर यहां पर क्या आया बह आया यहां पर क्या लिखूंगी बह अब देखो सो फिर कौन सा अक्षर आ रहा ह तो सौ तो यहां पर क्या लिखेंगे सौ तो यह क्या बन गया बस क्या पढ़ेंगे बस क्या पढ़ेंगे बस अब देखो सेकंड वाला यह चित्र किसका है तो यह फॉल का चित्र है किसका चित्र है फॉल का तो फॉल लिखने के लिए सबसे पहला अक्षर कौन सा होगा आप बताओ तो फ से फॉल पहला अक्षर हमारा फ होगा और फिर फॉल दूसरा अक्षर ल होगा तो क्या पढ़ेंगे इसको फ ल फल ठीक है अब इस चित्र को देखिए इस चित्र को आपको पहचानना है और इसका नाम यहाँ पे आपको लिखना है ठीक है अब नेक्स्ट वाले पर आते हैं अब इस चित्र को पहचानू यह कौन से फूल का चित्र है यह कमल के फूल का चित्र है तो यहाँ पर हम लोग कमाल लिखेंगे तो कमाल लिखने के लिए पहले क्या लिखेंगे का फिर मा फिर ला तो यह क्या हो गया का मा ला कमल क्या पढ़ेंगे कमल अब दूसरा देखो किस चीज का है दूसरा है कलस का किसका चीज का है कलस का तो यहां पर हम लोग क्या लिखेंगे कलस इसको आपको लिखना है ठीक है फिर इस चीज को पहचान के इसका नाम आप लोग लिखना अब यहां आते हैं इसको क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं थरमस क्या बोलेंगे थरमस थरमस लिखने के लिए क्या लिखेंगे पहला अक्षर कौन सा होगा थरमस क्या होगा थरमस यहां पर हम थरमस लिख देंगे ठीक है ठीक यहां पर आप लिखना इस चीज को पहचानना और यहां पर आप लिखना ठीक है अब देखते हैं सेकंड वाला सब्द पूरे कीजिए और चित्रों से मिलाइए यानि इस सब्द को पूरा करना है और इन चित्रों से हमको मिलाना है यह थीक है इसमें पहला सब देखते हैं पहला अक्षर है हर फिर डैस दिया हुआ है फिर धा फिर डैस अब चीतर देखो तो यह यह तो नौल का चितर है तो नौल से स्टाट होता है फिर यह देखो ये तो आँख का चित्र है तो आँख का पहला अक्षर आ आता है तो हमको ऐसा अक्षर चाहिए जिसका पहला अक्षर हो से स्टार्ट हो यहाँ देखो ये तो जग है तो इसका पहला अक्षर तो जो है तो ये भी नहीं होगा यहां देखते हैं यह तो भवन का चित्र है तो भवन का पहला अक्षर कौन सा आ रहा है? भव आ रहा है यह भी नहीं होगा यह तरकस है क्या है तरकस? इसका पहला अक्षर तो आया यह भी नहीं होगा मिल गया यह हल्धर क्या है हल्धर? तो इस तब्द का पहला अक्षर हा आया क्या आया हा मैं हल्दर लिखती हूं या पर हा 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 ल धर र अब यहां पर हम लोग इसको फिल करते हैं हा ल धर रद हाँ अब करेक्ट बैठ रहा है तो यहां पर मैं लो लिख दूँगी यहां पर यहां पर रो लिख दूँगी ठीक है अब दूसरा देखिए दूसरा है जो क्या है जो और खाली अस्थान है ठीक है अब चित्र देखते हैं तो जग का चित्र तो पहले हमें देखा था तो जग हमारा यहां है तो यहां मैं जो पहला अक्षर तो जो आ रहा है और दूसरा गो यहां पर क्या लिखेंगे गो और इसको इससे मैच कर देंगे ठीक है तो यह सब्दों तो पूरा हो गया जो बचा हुआ है आप परोगे ठीक है तो बच्चों आज के लिए इतना ही take care thank you